हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी में chapter number 15 Biodiversity and Conservation. तो देखो वन शॉट वीडियो होने वाला है, एक ही पार्ट में अपन इस पूरे चैप्टर को अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले अपन देखते हैं कि Biodiversity क्या होती है। तो देखो ये जो Biodiversity वर्ड है इसको अपन ऐसे तोड़ सकते हैं, बायो प्लस डाइवर्सिटी। और डाइवर्सिटी का क्या मतलब होता है, किसी भी चीज में वेराइटी या वेरिएशंस को अपन क्या कहते हैं, डाइवर्सिटी कहते हैं। और बायो मतलब बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन से। तो बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो अपन समझते हैं, जैसे कि, अ, जो अपने क्या कहते हैं ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनके ग्रुपिंग से पॉपुलेशन बनती है, फिर कम्युनिटी बनती है, ये सब जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उसमें हर लेवल पर कितनी वेराइटी है उसे अपन क्या कहेंगे, Biodiversity. सिंपल शब्दों में कहा जाए तो लिविंग बींग्स में कितने तरह की वेरिएशंस है उसे अपन क्या कहते हैं, Biodiversity कहते हैं। ठीक है, तो जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है वो कहां से स्टार्ट होता है, मैक्रोमोलिक्यूल या सेल से स्टार्ट होता है, और कहां तक चलता है, बायोम्स तक चलता है। इसमें हर एक लेवल पर कितनी वेरिएशन है, कितनी वेराइटी है, उसे Biodiversity कहेंगे। तो एक सोशियो बायोलॉजिस्ट थे एडवर्ड विल्सन, इस पूरे चैप्टर में कुछ के नाम आएंगे, आप उन नाम को अच्छे से याद रखें। ठीक है, तो एडवर्ड विल्सन का याद रखें, जिन्होंने क्या की थी, Biodiversity वर्ड को क्या किया था, यूज किया था, और उनके हिसाब से the combined diversity at all the level of biological organisation. ये जो बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है सेल से बायोम तक, इसमें हर लेवल पर जितनी भी वेरिएशंस है उन सबको कलेक्ट कर ले अपन, तो वो ओवरऑल क्या कहलाएगी, Biodiversity कहलाएगी। क्या लिखा हुआ है, the combined diversity at all the level of biological organisation is known as Biodiversity. अब अपन को Biodiversity ऐसे तो हर एक लेवल के लिए पढ़ाई जा सकती, लेकिन अपन सिर्फ तीन लेवल के लिए अच्छे से देखेंगे। एक देखेंगे जेनेटिक डाइवर्सिटी जो विद इन स्पीसीज होगी, एक अपन देखेंगे स्पीसीज डाइवर्सिटी जो स्पीसीज वाले लेवल पे होगी, और एक देखेंगे अपन इकोसिस्टम लेवल पर डाइवर्सिटी, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी। ये तीन इंपॉर्टेंट डाइवर्सिटी होती है जिसको अपन देखेंगे। देखो यहां पर ध्यान से सुनना, एक लाइन लिखी हुई है, the most important, important of them are. इसका यह मतलब नहीं है कि डाइवर्सिटी ये सिर्फ तीन ही होती है, हर लेवल पर Biodiversity होती है। ये तीन इंपॉर्टेंट है, अपनी बुक में इन तीन के बारे में ही दे रखा है। पहली है जेनेटिक डाइवर्सिटी। अब देखो जेनेटिक डाइवर्सिटी क्या होती है, diversity within a species at genetic level, मतलब एक पर्टिकुलर स्पीसीज के अंदर कितनी वैरायटी है। अपन को एक स्पीसीज को दूसरी स्पीसीज नहीं काउंट करनी है, एक स्पीसीज के अंदर कितने तरह की वैरायटी है उसे अपन क्या कहेंगे, जेनेटिक डाइवर्सिटी कहेंगे। और ये जनरली क्यों आती है, क्योंकि अलग-अलग एक ही स्पीसीज के अलग-अलग मेंबर अलग-अलग जगह पर होते हैं, तो एरिया के साथ उनमें क्या होती है, कुछ वेरिएशंस आ जाती है। It is generally observed over a distributional range, मतलब चेंज इन एरिया करेंगे तो चेंज इन जेनेटिक लेवल हो जाएगा।
एक एग्जाम्पल अपनी बुक में दे रखा है कि राउवोल्फिया वोमिटोरिया। अब देखो ये राउवोल्फिया वोमिटोरिया, तो वोमिटोरिया भी दे दिया, इसका मतलब स्पीसीज भी दे चुका है। इसी प्लांट की जो होती है growing in different Himalayan range, मतलब हिमालय में अलग-अलग जगह पर ये जो ग्रो करता है, have different in terms of potency and concentration of active chemical. देखो राउवोल्फिया वोमिटोरिया से रेसरपीन निकाला जाता है और रेसरपीन का इस्तेमाल किया जाता है ब्लड प्रेशर के ट्रीटमेंट के लिए। लेकिन यही राउवोल्फिया वोमिटोरिया को अगर अलग-अलग जगह पर हिमालय रीजन में अलग-अलग जगह से मतलब ऑब्टेन करे और उससे रेसरपीन निकाले तो उन रेसरपीन की अमाउंट, उसकी पोटेंसी मतलब काम करने की एबिलिटी अलग-अलग होगी। तो एक ही स्पीसीज के अंदर वेराइटी है, तो ये कौन सी वेराइटी होगी? जेनेटिक डाइवर्सिटी होगी। आप एक ये चीज भी याद रखें कि राउवोल्फिया वोमिटोरिया में कौन सा एल्केलाइड होता है जो डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल करता है, कौन सा होता है? रेसरपीन। और उस रेसरपीन की कंसंट्रेशन और पोटेंसी में फर्क होता है, ठीक है। इंडिया में दे रखा है कि करीब 50,000 स्ट्रेन होती है राइस की और करीब 1000 वेराइटी है मैंगो की। तो मैंगो जो होता है उसकी एक स्पीसीज की बहुत सारी क्या होगी, वेराइटीज होगी, ठीक है। तो वो सब कौन सी है? जेनेटिक डाइवर्सिटी। फिर देखते हैं स्पीसीज डाइवर्सिटी। अब स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होता है? Diversity at the species level. Species level पर कितनी तरह की डाइवर्सिटी है उसे क्या कहेंगे? Species diversity. इसके लिए भी बुक में एक एग्जांपल लिखा हुआ है कि the Western Ghat have greater amphibian species, कि जो वेस्टर्न घाट वाला रीजन है उसमें एम्फी, एम्फीबियंस जो होते हैं उनकी स्पीसीज के नंबर ज्यादा है किसके कंपेयर में? ईस्टर्न घाट के कंपेयर में। इसका क्या मतलब है? कौन सी डाइवर्सिटी वेस्टर्न घाट में ज्यादा है? स्पीसीज डाइवर्सिटी, क्योंकि स्पीसीज के नंबर वहां ज्यादा है। फिर है ecological diversity, diversity at ecosystem level. अब इकोसिस्टम लेवल का क्या मतलब है कि how many types of ecosystem in area, एक पर्टिकुलर जगह पर कितने तरह के इकोसिस्टम है उसे अपन क्या कहेंगे? इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी कहेंगे। जैसे अगर अपन इंडिया को ये नॉर्वे जैसी कंट्री से कंपेयर करें तो वहां पर बेसिकली एक या दो इकोसिस्टम होंगे, लेकिन अपने इंडिया में डेजर्ट इकोसिस्टम भी होता है, रेन फॉरेस्ट भी होता है, मैंग्रोव्स भी होते हैं, कोरल रीफ्स भी होते हैं, वेटलैंड भी है, यूस्टेरीज भी है, अल्पाइन मेडो भी है। हाई डाइवर्सिटी है कौन सी? इकोलॉजिकल इन कंट्रीज के कंपेयर में। तो ये तीन जो है इंपोर्टेंट, अ, लेवल है किसके? Biodiversity के। इसके अलावा भी Biodiversity होती है, लेकिन अपन को इन तीन के बारे में फोकस करना है। तो एक बार आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट है कुछ की पॉइंट देखते हैं अपन। देखो एक तो अगर अपन टोटल स्पीसीज 100% स्पीसीज माने तो उसमें करीब 70% एनिमल्स है, 20% प्लांट है। और NCERT इस प्लांट में किसको शामिल कर रही है? फंगस को भी शामिल कर रही है। एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म ये तो होते ही हैं। फंगस को भी उसने किसके साथ माना है? प्लांट के साथ माना है। तो 22% प्लांट है जिसमें फंगस भी शामिल है और 8% अदर्स है, ठीक है।
इन एनिमल, एनिमल के अंदर इंसेक्ट जो होते हैं सबसे ज़्यादा रिचनेस शो करते हैं। आप जानते होंगे सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी किसकी होती है, इंसेक्ट की सबसे ज़्यादा नंबर होते हैं। और इंसेक्ट किसके अंदर होते हैं, आर्थ्रोपोडा के अंदर होते हैं। तो सबसे बड़ा फाइलम कौन सा कहलाता है, आर्थ्रोपोडा कहलाता है। तो इंसेक्ट जो है सबसे ज़्यादा है उसकी वजह से आर्थ्रोपोडा सबसे ज़्यादा है, और आर्थ्रोपोडा सबसे ज़्यादा है उसी वजह से एनिमल्स भी सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अगर अपन बुक में देखो तीन ऐसे पाई चार्ट बने हुए, तो अपन उनके डेटा को कंपेयर करें तो इनवर्टिब्रेट्स में अगर आपको पूछे, देखो एनिमल्स में पूछे कि सबसे ज़्यादा कौन है तो इंसेक्ट, ओवरऑल पूछे तो सबसे ज़्यादा कौन है, एनिमल्स। अगर इनवर्टिब्रेट्स में पूछे सबसे ज़्यादा कौन है, इंसेक्ट आएंगे। सेकंड नंबर पे कौन आएंगे, मोलस्का आएंगे, और थर्ड नंबर पे कौन आते हैं, क्रस्टेशियंस आते हैं। इंसेक्ट और क्रस्टेशियन दोनों ही किसके मेंबर है, आर्थ्रोपोडा के। यही वजह है आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा फाइलम है। वर्टिब्रेट्स में देखें तो सबसे ज़्यादा होती है फिश, बर्ड्स और रेप्टाइल्स मोर देन बराबर ही है, फिर एम्फीबियंस और फिर मैमल्स, ये भी लगभग लगभग बराबर ही है। प्लांट्स में देखें तो फंगाई और एंजियोस्पर्म लगभग लगभग बराबर है, एल्गी उसके बाद फिर मॉस और फर्न, फिर लाइकन और जिम्नोस्पर्म सबसे कम है, ठीक है। प्रोकैरियोट और bacteria are not considered in biodiversity. ये जो Biodiversity के डेटा है इसमें प्रोकैरियोट और बैक्टीरिया को कंसीडर नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? सिंपल आंसर है, अपन को पता ही नहीं है, ना ही अपन पता कर सकते हैं कि उनकी कितनी स्पीसीज है। क्यों नहीं कर सकते उसके कारण देखो, conventional taxonomic method are not suitable for identify microbial species. मतलब जिस तरीके से अपन बाकी ऑर्गेनिज्म के नंबर फाइंड करते हैं उस तरीके से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नहीं कर सकते। मैनी स्पीसीज, इसकी बहुत सारी स्पीसीज ऐसी है जिसका कल्चर भी नहीं करवा सकते, तो अपन को पता क्या चलेगा। On the basis of molecular और बायोकेमिकल क्राइटेरिया, अगर मॉलिक्यूलर और बायोकेमिकल, अ, क्राइटेरिया पे देखें तो मतलब ऑलमोस्ट हर जो बैक्टीरिया होते हैं किसी दूसरे बैक्टीरिया से वेरी करते हैं। इस हिसाब से तो हर दूसरा बैक्टीरिया एक नई क्या होगा, स्पीसीज होगा। उस हिसाब से तो इनकी डाइवर्सिटी मिलियंस में तो सिर्फ किसकी पहुंच जाएगी, बैक्टीरिया की पहुंच जाएगी। यही तीन वजह है कि जो अपन Biodiversity के डेटा की बात करते हैं उसमें बैक्टीरिया को कंसिडर नहीं करते, ठीक है। अब बात करते हैं अपने इंडिया की। देखो अर्थ पे टोटल 12 मेगा डाइवर्सिटी कंट्री है जहां Biodiversity बहुत ज्यादा है। इंडिया भी उसमें से एक कंट्री है, ठीक है। तो इंडिया जो है एक मेगा डाइवर्सिटी कंट्री है। अब जब आपको पूछे कि मेगा डाइवर्सिटी कहने का मतलब क्या है तो उसको समझते हैं। अगर अपन एरिया वाइज बोले तो जो वर्ल्ड की लैंड है उसका 2.4% जो है वो किसमें है, इंडिया में। लेकिन अगर स्पीसीज की बात करें तो 8.1%। इसका क्या मतलब हुआ कि एरिया के कंपेयर में स्पीसीज ज्यादा है कहां पर, इंडिया में।
दूसरा, इंडिया में करीब 45,000 प्लांट स्पीसीज है, करीब 90,000 एनिमल स्पीसीज है। और अगर रॉबर्ट मे का एस्टिमेशन माना जाए जिसमें उन्होंने बोला था कि 7 मिलियन स्पीसीज होगी, तो ये टोटल डेटा का सिर्फ 22% है, मतलब इससे भी ज़्यादा स्पीसीज होगी। तो अगर उनका एस्टिमेशन माना जाए तो करीब 1 लाख प्लांट स्पीसीज हो सकती है, 3 लाख एनिमल स्पीसीज हो सकती है, ठीक है। तो इन दो डेटा की वजह से इंडिया क्या है, एक मेगा डाइवर्सिटी कंट्री है। और टोटल ऐसी कितनी कंट्री है, 12 कंट्री है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और लेते हैं पैटर्न ऑफ Biodiversity. पैटर्न का मतलब क्या Biodiversity का कोई पैटर्न है, मतलब कोई तरीका है जिसमें इस तरफ जाने पर Biodiversity बढ़ती है या इस फैक्टर को चेंज करने पर Biodiversity बढ़ती है या घटती है, उसको अपन को समझना है। तो पहला पैटर्न है लैटिट्यूडनल ग्रेडियंट। अब लैटिट्यूड का क्या मतलब है, अपन जैसे ग्लोब पर इस डायरेक्शन में मूव करें, जैसे ये इक्वेटर है, इसके ऊपर भी जाएँगे तो लैटिट्यूड बढ़ता है, नीचे भी जाएँगे तो लैटिट्यूड क्या होता है, बढ़ता है। ऊपर की तरफ अपन लैटिट्यूड लिखते हैं कि वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ लैटिट्यूड लिखते हैं तो वो साउथ की तरफ जा रहा है। बेसिकली ये बीच वाला जो रीजन है ये क्या है, इक्वेटर। इक्वेटर से अपन पोल की तरफ, चाहे ऊपर की तरफ चाहे नीचे की तरफ बढ़े, तो अपन इसको कहेंगे कि लैटिट्यूड में क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट हो रहा है। अब देखो, आप सब जानते हो कि पोल पर कुछ ज्यादा Biodiversity है नहीं, ठीक है, और इक्वेटर पर जो होता है वो Biodiversity क्या है, ज्यादा। तो क्या पैटर्न मिल रहा है अपन को कि अगर इक्वेटर से पोल की तरफ बढ़े तो Biodiversity क्या होती है, घटती है। अब इक्वेटर से पोल की तरफ बढ़ने को अपन ऐसे भी कह सकते हैं कि लैटिट्यूड बढ़ने के साथ, क्योंकि लैटिट्यूड ही तो बढ़ रहा है, Biodiversity घट रही है। तो क्या लिखा हुआ है, इन जनरल, क्या लिखा हुआ है कि इन जनरल, ये थोड़ा सा यहां से क्लियर हो गया, इन जनरल जो स्पीसीज डाइवर्सिटी होती है वो डिक्रीज होती है as we move away from the equator towards the pole. मतलब इक्वेटर से जब पोल की तरफ बढ़ते हैं तो Biodiversity क्या होती है, डिक्रीज होती है। Biodiversity इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है या इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, लैटिट्यूड के। मतलब लैटिट्यूड बढ़ेगा Biodiversity घटेगी। तो Biodiversity सबसे ज्यादा कहाँ होती है, इक्वेटर के आसपास। जैसे जैसे ऊपर जाएँगे लैटिट्यूड बढ़ता जाएगा, Biodiversity घटती जाएगी। देखो ये जो बीच वाली लाइन है ये क्या है, इक्वेटर, उसके आसपास का रीजन बोले तो कहां पर, नॉर्थ की साइड में 23.5 लैटिट्यूड और साउथ की तरफ भी 23.5 लैटिट्यूड, इसके बीच का जो भी रीजन है उसे कहते हैं ट्रॉपिकल रीजन। किसके बीच में, latitudinal range 23.5 north to 23.5 south. ये जो रीजन है जो इक्वेटर के आसपास है, more species than temperate and polar region. अब टेम्परेट रीजन कौन सा होता है, इसके ऊपर जो रीजन होगा वो टेम्परेट, और सबसे ऊपर कौन सा होता है, पोलर रीजन। तो ट्रॉपिकल जो रीजन होता है उसमें सबसे ज्यादा Biodiversity होती है, और अपन इसको ऐसे कह सकते हैं ट्रॉपिकल रीजन में लैटिट्यूड कम है, टेम्परेट में और ज्यादा है, पोल में जाने की तरफ और ज्यादा हो जाएगा। तो जैसे जैसे लैटिट्यूड बढ़ता जा रहा है Biodiversity घटती जा रही है। अब इसके लिए कुछ डेटाबेस दे रखे हैं अपनी बुक में, उनको समझते हैं। जैसे बर्ड स्पीसीज है, कोलंबिया, कोलंबिया का है इक्वेटर के आसपास। फिर अपने लिया इंडिया, जिसका मेजोरिटी ऑफ रीजन का है इक्वेटर के आसपास, कुछ ऊपर नीचे। फिर है न्यूयॉर्क, जो 41 डिग्री, अ, नॉर्थ के साइड में, अ, लेटीट्यूड है, तो इसका मतलब ये इस वाले रीजन में नहीं आ रहा, ट्रॉपिकल रीजन में। और फिर ग्रीनलैंड 71 डिग्री नॉर्थ में, तो वो और ही ऊपर चला गया, ऑलमोस्ट पोल के पास चला गया। अब इसमें अगर मैं बर्ड स्पीसीज को कंपेयर करूं तो यहाँ बर्ड स्पीसीज है 1400, यहाँ पर है 1200, यहाँ पर 105 और यहाँ कितनी है 56। तो जैसे जैसे लेटीट्यूड बढ़ता गया स्पीसीज की डाइवर्सिटी क्या होती गई, कम होती गई। एक और है इक्वेडोर फॉरेस्ट है। अब इक्वेडोर फॉरेस्ट किस रीजन में, ट्रॉपिकल रीजन में। और मिड वेस्ट अमेरिकन फॉरेस्ट है जो कि टेम्परेट रीजन में। जो ट्रॉपिकल रीजन जो होता है वो इक्वेटर के पास होता है, टेम्परेट रीजन ऊपर होता है, मतलब जहां लेटीट्यूड ज्यादा होता है। तो बुक लिखती है कि इक्वेडोर फॉरेस्ट में टेम्परेट फॉरेस्ट के कंपेयर में 10 टाइम्स ज्यादा Biodiversity है। अगेन सेम प्रूफ हो रहा है कि लेटीट्यूड बढ़ने के साथ Biodiversity घट रही है। एक tropical Amazon rain forest, tropical मतलब ये कौन से रीजन में, ट्रॉपिकल रीजन में अमेजॉन रेन फॉरेस्ट जो कि कहाँ है, साउथ अमेरिका में, has greatest Biodiversity on earth. अगर अर्थ पे पूछे सबसे ज्यादा Biodiversity कहाँ है तो कहाँ पर है, अ, tropical rain forest, Amazon rain forest है उसमें। और वो भी क्यों, क्योंकि वो किस जगह पर है, ट्रॉपिकल जगह पर है, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन बनता है कि वाई इक्वेटर रीजन और tropical region has greater Biodiversity, मतलब टेम्परेट और पोलर रीजन के कंपेयर में यहां पर Biodiversity ज्यादा क्यों है, तो एक क्वेश्चन बनता है। तो क्वेश्चन के आंसर में क्या लिखेंगे अपन, speciation is a function of time, मतलब जब अर्थ इवॉल्व हो रही थी तो स्पीसीज बनना वो फंक्शन ऑफ टाइम है, मतलब कितना टाइम मिल रहा है स्पीसीज के फॉर्मेशन के लिए। और अपन किस टाइम की बात करें, ऐसा टाइम जो अनडिस्टर्ब्ड हो, जिसमें ज्यादा कुछ चेंजेज ना हो, ऐसा जितना ज्यादा टाइम मिलेगा स्पीसीज उतनी ही ज्यादा बन जाएगी। तो टेम्परेट रीजन जो होता है उसमें क्या होता है कि बहुत सारे फ्रिक्वेंट ग्लेशिएशन होते हैं, जबकि ट्रॉपिकल रीजन में ऐसा हुआ नहीं। तो क्या लिखती है बुक, क्या लिखती है कि unlike temperate region tropical region have remained relatively undisturbed from frequent glaciation, मतलब वहां पर कोई ग्लेशिएशन वगैरह नहीं हुए, किस रीजन में, ट्रॉपिकल रीजन में, या फिर हुए तो भी उतनी फ्रिक्वेंट नहीं होते। तो एक लॉन्ग अनडिस्टर्ब्ड टाइम मिला स्पीसीज के फॉर्मेशन के लिए, so it had long time for species diversification. तो पहला कारण। दूसरा है tropical environment are less seasonal. अब ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में क्या होता है, सीजन ज्यादा नहीं बनती, जल्दी जल्दी चेंज नहीं होती। ये भी एक वजह है कि यहाँ पर जो, अ, सब प्रिडिक्टेबल सीजन रहती है, क्लाइमेट रहता है, जो स्पीसीज में नीस जो होता है उसको फैलने में मदद करता है। नीस स्पेशलाइजेशन होता है, मतलब एक ही स्पीसीज एक ही एरिया में अलग-अलग नीस बना पाती है। क्यों बना पाती है? क्योंकि वहां पर सीजन वेरी नहीं करता, ठीक है। तो अगर पूछे कि पहला कारण क्या है, तो पहला है अनडिस्टर्ब्ड टाइम मिला, उससे क्या हुआ, स्पीसीज डाइवर्सिफिकेशन बढ़ा। दूसरा है सीजन चेंज नहीं हो रहे, उससे नीस स्पेशलाइजेशन बढ़ा।
और तीसरा है कि ज़्यादा सोलर एनर्जी मिलती है ट्रॉपिकल रीजन में और इस वजह से वहाँ प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। वैसे प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होने से Biodiversity डायरेक्टली ज़्यादा तो नहीं होती, लेकिन NCERT लिखती है विच इनडायरेक्टली ग्रेटर डाइवर्सिटी, जिसकी वजह से इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं डाइवर्सिटी क्या होगी, बढ़ेगी। दूसरा पैटर्न अपन को देखने को मिलता है स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप में। अब देखो स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप एकदम सिंपल भाषा में बात करें, जैसे जैसे एरिया बढ़ता जाएगा वैसे वैसे स्पीसीज बढ़ती जाएगी। तो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, ये दूसरे साइंटिस्ट का नाम आया, अच्छे से याद रखना, ठीक है। According to Alexander von Humboldt, जो जिन्होंने साउथ अमेरिकन जंगल्स में स्टडी की थी और उन्होंने कहा as we increase area species richness also increase. जैसे जैसे एरिया बढ़ता जाता है स्पीसीज की जो रिचनेस है, मतलब कितने तरह की स्पीसीज है वो बढ़ती जाती है, but only up to a limit, लेकिन एक लिमिट की तरह, मतलब स्पीसीज बढ़ती जाएगी एरिया बढ़ाने के साथ, बढ़ाने के साथ, और फिर एकदम क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। उन्होंने इसको समझाने के लिए एक इक्वेशन दी थी, एस जो है स्पीसीज रिचनेस है और ए जो है वो बेसिकली क्या है, एरिया है। तो एस प्रोपोर्शनल ए की पावर जेड, प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं तो सी कांस्टेंट आता है। सी और जेड क्या है, दोनों कांस्टेंट है। अब इनका ग्राफ, इसकी एक लॉग इक्वेशन, वो दोनों भी बुक में दे रखी है, अपन उसको अच्छे से समझते हैं। पहले आप एक बार अच्छे से ये नोट कर लीजिए। याद रखिएगा कि दो पैटर्न अपन को याद करने हैं, एक लैटिट्यूड के हिसाब से और एक एरिया के हिसाब से। लैटिट्यूड बढ़ने के साथ साथ स्पीसीज की डाइवर्सिटी घटती है और एरिया बढ़ने के साथ एक पॉइंट तक स्पीसीज डाइवर्सिटी क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है। तो देखो जो अपने, अ, इक्वेशन थी वो क्या थी, एस प्रोपोर्शनल थी क्या ए, उसकी पावर क्या थी जेड, और जब अपन ने प्रोपोर्शनल का साइन हटाया तो क्या आ गया, सी एक कांस्टेंट आ गया और इसकी पावर क्या होगी जेड। अगर ये इक्वेशन देखा जाए तो ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की इक्वेशन है, मतलब ये इक्वेशन कुछ ऐसे बनेगी, इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। ये ग्राफ क्या शो कर रहा है कि जैसे जैसे एरिया बढ़ता जा रहा है स्पीसीज रिचनेस बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी और फिर क्या हो जाएगी, एकदम कांस्टेंट हो जाएगी। यहाँ पर एस क्या है, स्पीसीज रिचनेस, ए क्या है एरिया, जेड और सी दोनों क्या है कांस्टेंट। अगर मैं इस वाली इक्वेशन का लॉग ले लूँ तो देखो लॉग लेते हैं तो दोनों तरफ लॉग लेंगे तो एस का लॉग क्या हो जाएगा, लॉग एस, और इस पूरे के आगे अपन ने क्या लगा दिया, देखो मैं यहाँ सॉल्व कर देता हूँ, तो एस का लॉग लेंगे तो लॉग एस और दूसरे का लॉग लेंगे तो लॉग सी ए की पावर जेड हो जाएगी। इन दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन है तो लॉग के केस में क्या होता है, दो चीज़ें मल्टीप्लाई में होती है तो अपन क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं, तो ये हो जाएगा ए की पावर जेड। लॉग में एक रूल होता है कि अगर कोई चीज़ पावर में है तो वो कहाँ लिख दी जाती है, आगे, तो ये अपन ने आगे लिख दी लॉग ए।
ठीक है, और ये क्या हो गया, लॉग एस। अब जो ये इक्वेशन जो है ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की नहीं है, ये y equal to m x plus c की इक्वेशन है, जहाँ y axis पर अपन क्या लिखेंगे लॉग s, x axis पर क्या लिखेंगे लॉग a, स्लोप जो होगी वो किसके बराबर होगी z के, और इंटरसेप्ट किसके बराबर होगा लॉग c के। तो देखो इंटरसेप्ट किसके बराबर आ रहा है, इंटरसेप्ट c के बराबर, लॉग c, ठीक है, उसके बराबर आ रहा है, इसका मतलब इंटरसेप्ट अपन c से निकाल सकते हैं। और स्लोप जो होगी वो किसके बराबर आएगी z के। इंटरसेप्ट जो होता है यहाँ पर अपन लिखना चाहे तो इंटरसेप्ट बेसिकली, अ, किसके इक्वल आता है, लॉग सी के इक्वल आता है, लेकिन बुक में लिखा हुआ है कि सी जो है इंटरसेप्ट कोफिशिएंट है या कांस्टेंट है, और जो z है वो किसके बराबर आ रहा है, स्लोप के बराबर आ रहा है, और लॉग ए और लॉग एस के बीच में ग्राफ खींचा हुआ है, ठीक है। Z जो है इसे रिग्रेशन कोफिशिएंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं, रिग्रेशन कोफिशिएंट। अब इसके क्या क्या इससे रिलेटेड पॉइंट याद करने वो अभी अपन देखते हैं। स्पीसीज एरिया का अगर ग्राफ खींचने को कहे तो अपन को ये दोनों ग्राफ खींचने, ये नॉर्मल स्केल से, ये लॉग स्केल से, ठीक है। देखो जो जेड जो है जिसे स्लोप ऑफ लाइन या रिग्रेशन कोफिशिएंट कहते हैं, उसकी वैल्यू 0.1 टू 0.2 के बीच में हो सकती है और वो टेक्सोनॉमिक ग्रुप या रीजन पे डिफरेंट, अ, डिपेंड नहीं करती। लेकिन अगर एक बहुत बड़ा सा रीजन लिया जाए तो फिर ये जेड की वैल्यू जो है 0.6 से 1.2 तक भी आ सकती है। जैसे कि frugivorous birds and mammals in a tropical forest. अब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट तो बहुत बड़ी सी जगह है, तो उसके लिए वैल्यू क्या आ रही है 1.15, जो कि किस रेंज के बीच में, इस रेंज के बीच में। बाकी सारों के लिए क्या आती है, अगर बड़ा रीजन ना हो तो 0.1 टू 0.2 के बीच में होती है, ठीक है। नेक्स्ट है, हेडिंग है अपनी बुक में कि importance of species diversity in ecosystem. तो कि स्पीसीज की डाइवर्सिटी इकोसिस्टम के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, तो इसके लिए पहले अपन एक कंसेप्ट समझते हैं स्टेबल कम्युनिटी का। तो देखो, community with more species generally tend to be more stable. अब अपन को स्टेबल कहने का मतलब क्या है, तो देखो, a stable community should not show too much variation in productivity from year to year. मतलब ऑलमोस्ट हर साल उसकी प्रोडक्टिविटी क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए, तब उसे अपन क्या कहेंगे, stable community. A stable community must either resistance or resilient to occasional natural or man-made disturbance. जो भी, अ, मतलब नेचुरल कोई प्रॉब्लम होती है या फिर कोई ह्यूमन मेड प्रॉब्लम है, उसके टुवर्ड्स में रेजिस्टेंस होनी चाहिए, तब उसे क्या कहेंगे, स्टेबल कम्युनिटी। और एक स्टेबल कम्युनिटी में अगर बाहर से कोई स्पीसीज आ जाती है तो उसका कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, तो एलियन स्पीसीज के आने का ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ये तीनों कब होंगे, ये तीनों होंगे तब उसे अपन क्या कहेंगे, स्टेबल कम्युनिटी। और वो स्टेबल कम्युनिटी कब होगी, जब पर स्पीसीज क्या होती है ज़्यादा, तो जहां पर ज़्यादा स्पीसीज होती है वहां स्टेबल कम्युनिटी बनाती है। पहली इंपॉर्टेंस हो गई।
फिर बुक ने एक डेविड टिलमैन, देखो ये एक और पर्सन का नाम है, डेविड टिलमैन जो थे उन्होंने क्या किए, लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम एक्सपेरिमेंट किए, वो भी कहाँ किए, आउटडोर प्लॉट पे, मतलब बाहर लैब के बाहर बड़े बड़े से एरिया, फार्म लैंड या कोई भी बड़ी सी जो लैंड थी उन पर एक्सपेरिमेंट किए। Long term ecosystem experiment, outdoor plot experiment इस नाम से जाना जाते हैं। और उन्होंने एक्सप्लेन किया कि स्पीसीज बायोमास रिलेशनशिप, क्या किया, स्पीसीज और उनके बायोमास में रिलेशन बताया, क्या होता है उसे अभी अपन देखते हैं, पहले आप इसे अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है। तो आगे देखते हैं डेविड टिलमैन ने क्या कहा कि जो आउटडोर प्लॉट में ज़्यादा स्पीसीज होगी उसमें लेस वेरिएशन होगा टोटल बायोमास में, ठीक है। मतलब अगर मान लेते हैं अपन दो प्लॉट को कंपेयर करते हैं और मान लेते हैं कि इस प्लॉट में स्पीसीज ज़्यादा है तो इसके टोटल बायोमास में ईयर टू ईयर जो वेरिएशन होगी वो कम होगी, बोले तो बायोमास कांस्टेंट होगा। इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि प्लॉट विथ इंक्रीज डाइवर्सिटी, ज़्यादा डाइवर्सिटी होगी तो ज़्यादा क्या शो करेगी, प्रोडक्टिविटी। तो डेविड टिलमैन के हिसाब से जो Biodiversity होती है वो किस में हेल्प करती है, ज़्यादा प्रोडक्टिविटी करती है, ठीक है। एक पॉल इर्लिच, ये देखो एक और पर्सन का नाम है, पॉल इर्लिच जो था उन्होंने रिवेट पोपर हाइपोथेसिस दी थी इन सब चीज़ों को समझाने के लिए कि स्पीसीज डाइवर्सिटी जो होती है इकोसिस्टम के लिए कैसे चाहिए होती है। तो देखो उन्होंने एक एनालॉजी का इस्तेमाल किया। एनालॉजी मतलब एक एग्जाम्पल देंगे और उस एग्जाम्पल के सेम तरीके से इकोसिस्टम को समझाएँगे। इस एग्जाम्पल में जहाँ पर उन्होंने एयरप्लेन का इस्तेमाल किया, बेसिकली वो इकोसिस्टम की बात कर रहे हैं। जहाँ रिवेट की बात कर रहे हैं, रिवेट बोले तो स्क्रू वगैरह जो होते हैं उसकी बात कर रहे हैं, तो वहाँ वो बेसिकली स्पीसीज की बात कर रहे हैं। तो देखो उन हाइपोथेसिस में क्या लिखा हुआ था कि मान लो एक एरोप्लेन है और इस एयरप्लेन में if every passenger in airplane starts popping a rivet to take home, मतलब एयरप्लेन में से एक जो रिवेट निकाले, एक स्क्रू निकाले और घर पे लेके चला जाए। इसका क्या मतलब समझना है, रिवेट जो होता है वो स्पीसीज को डिनोट करता है। रिमूवल ऑफ रिवेट का क्या मतलब है, वो स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो रही है। तो मतलब प्लेन में से एक एक रिवेट गायब होना मतलब इकोसिस्टम में से एक एक क्या गायब हो रहा है, स्पीसीज गायब हो रही है। Initially no effect but as more and more rivet are remove plane become dangerously weak. मतलब अगर एक बड़ी सी प्लेन में से अपन एक रिवेट निकाल लेते हैं तो उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, एक दो निकालेंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जैसे जैसे और रिवेट निकालते जाएँगे प्लेन जो होगा उसका कंस्ट्रक्शन जो होगा वीक होता जाएगा। ठीक वैसे वैसे इनिशियली कोई इफेक्ट नहीं पड़ता जब एक या दो स्पीसीज किसी इकोसिस्टम में से गायब होती है, लेकिन जैसे जैसे इकोसिस्टम से स्पीसीज गायब होने लगेगी इकोसिस्टम क्या होगा, अनस्टेबल होता जाएगा।
और क्या बोला उन्होंने, furthermore which rivet is removed may also be critical. जैसे कि मान लो कि एक रिवेट है जो विंग्स को एयरप्लेन से जोड़ता है, मान लो ये एयरप्लेन है और ये इसके विंग्स है, यहाँ पर एक स्क्रू है, तो अगर इस स्क्रू को खोल देंगे तो विंग्स एक में ही निकल जाएगा। तो ये एक रिवेट के गायब होने से भी एयरप्लेन पे क्या पड़ेगा, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। और अगर कोई दूसरा पर्सन किसी एयरप्लेन के किसी अंदर में से किसी सीट के नीचे का कोई रिवेट निकाल देता तो उसका कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक ऐसे कैसे एक इकोसिस्टम में बहुत सारी स्पीसीज की स्पीसीज होती है, अगर उनकी स्पीसीज का अगर लॉस हो रहा है तो इकोसिस्टम की फंक्शनिंग पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, और अगर कोई दूसरी हो रही है तो कम फर्क पड़ेगा। तो इस rivet popper hypo, rivet popper hypothesis से बेसिकली उन्होंने क्या समझाया, उन्होंने ये समझाया कि जिस तरह एक एयरप्लेन में इनिशियली रिवेट के निकालने का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इकोसिस्टम में से भी इनिशियली एक या दो स्पीसीज के गायब होने का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जैसे जैसे और स्पीसीज गायब होती रहेगी वो इकोसिस्टम क्या होता जाएगा, मतलब उसकी फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये था पॉल, अ, इरलिच का एनालॉजी थी, ठीक है। ये आपके अलग से क्वेश्चन भी बन सकता है कि पॉल इरलिच की जो है, अ, एनालॉजी से ये समझाओ कि स्पीसीज जो होती है उसकी डाइवर्सिटी इकोसिस्टम में कैसे हेल्प करती है, ठीक है। तो फाइनली इस टॉपिक की समरी करते हैं और बताते हैं कि स्पीसीज की डाइवर्सिटी क्या इंपॉर्टेंस रखती है। तो पहला तो ये कम्युनिटी को क्या करेगी, स्टेबल बनाएगी, और स्टेबल से अपना मतलब है कि उसकी प्रोडक्टिविटी स्टेबल होगी और जो नेचुरल या मैन मेड जो डिस्टर्बेंस होंगे उसके टूवर्ड्स में रेजिस्टेंस शो करेगी। एलियन इन्वेजन, इन्वेजन होगा तो उसका कम इफेक्ट पड़ेगा, मतलब उसके टूवर्ड्स में रेजिस्टेंस शो करेगी। और more diversity means more productivity. तो ये स्पीसीज डाइवर्सिटी की क्या हुई, इंपॉर्टेंस हुई किसके केस में, इकोसिस्टम में, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और लेते हैं लॉस ऑफ Biodiversity. Biodiversity में लॉस को समझते हैं, ठीक है। तो देखो अपनी बुक में लिखा हुआ है कि करीब 15,500 ऐसी स्पीसीज है जो थ्रेट ऑफ एक्सटिंक्शन जो कर रही है, वो क्या कर रही है, उसके कगार पे, मतलब एक्सटिंक्ट होने की कगार पे। कुछ डेटा है अपन को याद रखना है, इसमें से 12% बर्ड्स है, 23% मैमल्स है, 31% जिम्नोस्पर्म है और 32% एम्फीबियन स्पीसीज है, ठीक है। एक डेटा और क्या याद रखना है कि study of history of life on earth through the fossil record, fossils की स्टडी के बाद ये पता चला कि अर्थ पर 5 एपिसोड मास एक्सटिंक्शन के हो रखे, मतलब ऐसा 5 बार ऐसा हुआ है कि बहुत बड़ी अमाउंट में जो है डाइवर्सिटी जो है वो रिड्यूस की गई, मतलब स्पीसीज को खत्म किया गया, ऑर्गेनिज्म को खत्म किया गया। ऐसे कितने एपिसोड हो रखे हैं, 5 एपिसोड हो रखे। तो फिर अपन इस बार इतना ऐसा क्यों कर रहे हैं कि ह्यूमन ने ये कर दिया। और एक और चीज, ये सब जो हो रखे हैं first 5 episode were occur without human, ह्यूमन के बिना हो रखे। तो फिर अपन ह्यूमन को इतना क्रिटिसाइज क्यों कर रहे हैं? तो NCERT लिखती है it is the sixth episode and its rate is hundred to thousand times faster. मतलब बहुत कम समय में ये मास एक्सटिंक्शन हो रहा है और इसकी वजह कौन है? ह्यूमन है। मतलब मास एक्सटिंक्शन पहले भी हो रखे हैं लेकिन वो बहुत स्लो स्पीड से हुए थे, इस बार बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है। Faster than previous episode. Over activity, यहाँ पर आउट की जगह क्या लिखना है, ओवर एक्टिविटी जो होती है वो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? इन सब चीजों के लिए। All this rate nearly half of the diversity wipe out in next hundred year. अगर अपन इसी स्पीड से Biodiversity को लूज करते गए तो नेक्स्ट हंड्रेड ईयर में आधी Biodiversity खत्म हो जाएगी, ठीक है। अगर ये एक्सटिंक्शन होता है तो इसका क्या इंपैक्ट होता है? तो पहला है डिक्लाइन इन प्लांट प्रोडक्शन, मतलब प्लांट का प्रोडक्शन बोले तो प्रोडक्टिविटी घटेगी। दूसरा है lower resistance to environmental disturbance, मतलब जितनी कम Biodiversity होगी, कोई भी एनवायरमेंटल स्ट्रेस होगा तो Biodiversity पर और ज्यादा फर्क पड़ेगा। Lower resistance to alien invasion, मतलब बाहर से कोई फॉरेन स्पीसीज आती है तो किसी भी पर्टिकुलर एरिया के इकोसिस्टम को और ज्यादा मतलब क्या करती है, डिस्टर्ब कर देती है, ठीक है। इंक्रीज वेरिएबिलिटी और decrease stability of ecosystem. Next है कि कुछ एग्जाम्पल बताने हैं जो ऐसी स्पीसीज के हैं जो एक्सटिंक्ट हो रखे हैं। वैसे आप बहुत सारे जानते होंगे लेकिन अपन को अपनी बुक वाले एग्जाम्पल याद रखने हैं। तो IUCN जो है उसकी रेड डेटा लिस्ट आप सुन रखे होंगे, जिसमें एक्सटिंक्ट और थ्रेटन्ड स्पीसीज की वो लिस्ट बनाई जाती है। 2004 के डेटा है कि 784 स्पीसीज जो है एक्सटिंक्ट हो रखी है, जिसमें से 338 वर्टिब्रेट्स की है, 359 इनवर्टिब्रेट्स की है और 87 प्लांट स्पीसीज है। इसमें से कुछ स्पीसीज के नाम अपन को याद रखने हैं, डोडो मॉरिशियस से, क्वागा अफ्रीका से, थाइलेसिन ऑस्ट्रेलिया से, स्टेलर सी काउ रसिया से और three sub species of tiger, tiger की three sub species Bali, Java और कैस्पियन से क्या हो गई है, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तो ये अच्छे से याद रखना, एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि फिर Biodiversity के कॉज क्या है, क्या कारण से Biodiversity का लॉस हो रहा है। तो बुक लिखती है कि इसके चार कारण हैं जिसे अपन कह सकते हैं इविल क्वार्ट्रेट। क्वार्ट्रेट मतलब चार, इविल मतलब बुरे। तो ये चार बुरे कारण है जिसकी वजह से Biodiversity क्या हो रही है, लॉस हो रही है। कौन कौन से? हैबिटाट लॉस और फ्रेगमेंटेशन जो सबसे मेजर कारण है, over exploitation, alien species invasion और को एक्सटिंक्शन। एक एक करके समझते हैं। हैबिटाट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन। देखो हैबिटाट लॉस अलग चीज होती है, हैबिटाट फ्रेगमेंटेशन अलग चीज होती है। हालाँकि इंपैक्ट दोनों का सेम है, Biodiversity को वो कम कर रहा है। समझते हैं वन बाय वन। पहले अपन देखते हैं, एक तो चीज याद रखनी है, most important reason biodiversity loss का यही है।
पहले अपन देखते हैं हैबिटाट लॉस का। तो देखो हैबिटाट बोले तो स्पेशली अपन फॉरेस्ट के बारे में बात करें जहाँ ज्यादातर वाइल्ड लाइफ ऑर्गेनिज्म रहते हैं, are cleared for cultivation और other purpose is known as habitat loss. अपन किसी पर्टिकुलर जगह या जैसे स्पेशली अपन फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं, उसको अपन अपने ह्यूमन के किसी काम के लिए अपन ने उसको पूरा साफ कर दिया, तो बेसिकली अपन ने जो ऑर्गेनिज्म थे उनके रहने की जगह को गायब कर रहे हैं, तो बेसिकली ये क्या कहलाएगा, हैबिटाट लॉस कहलाएगा। अमेजॉन रेन फॉरेस्ट जो होते हैं, जिसे लंग्स ऑफ प्लेनेट कहते हैं, करीब 20% ऑक्सीजन पूरे अर्थ की वो खुद बनाता है, उसका 40% से 16% एरिया रह गया है। 14% था उससे 6% रह गया, 16 नहीं सॉरी 14% से 6% एरिया रह गया है। और क्यों किया गया ऐसा? एक तो कल्टीवेशन करना था सोयाबीन्स का, और एक उनको उनकी जगह ग्रासलैंड बनानी थी ताकि बीफ कैटल्स जो होते हैं उनके लिए फॉडर इकट्ठा किया जा सके। तो बोले तो ह्यूमन ने अपने काम के लिए एक इतने इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट को, जिसको लंग्स ऑफ रेस्पिरेशन कहते हैं, उसके 14% एरिया को घटाते घटाते कितना कर दिया, 6% कर दिया। तो एक कारण तो है ये। दूसरा है कि एक बड़ी सी कोई हैबिटेट है और are broken up into small fragment due to various activity. मतलब एक बड़े से, जैसे मान लो एक बड़ा सा जंगल है और उस जंगल में से बीच में से एक सड़क निकाल ले अपन, तो एक हिस्सा इस तरफ हो गया, एक हिस्सा इस तरफ हो गया, तो ये क्या हो गया, हैबिटाट के टुकड़े कर दिए। तो मान लो बीच में कोई प्लांट बना दिया या बीच में कुछ और प्रोजेक्ट लगा दिया, तो जंगल के दो टुकड़े कर दिए, दो से ज्यादा टुकड़े कर दिए, तो ये हैबिटाट फ्रेगमेंटेशन कहलाता है। और ये भी इक्वली ही बायोलॉजी, बायोलॉजी को क्या करता है, आ, मतलब अपने Biodiversity को डिस्टर्ब करता है। ठीक है, क्या क्या प्रॉब्लम होगी? देखो जो लार्ज साइज मैमल्स होंगे वो ज्यादा अफेक्ट होंगे, और माइग्रेटरी हैबिटेट वाले एनिमल्स जो होंगे जो इधर से उधर जाते हैं, फिर वो मूव करते समय उस पर्टिकुलर ह्यूमन टेरिटरी से होकर गुजरेंगे, तो फिर या तो अपना और उनका एनकाउंटर होगा, तो या तो अपन डर के मारे उन्हें मार देंगे या फिर वो ऐसे ही मर जाएँगे। तो इस तरीके से क्या होता है, हैबिटाट लॉस और हैबिटाट फ्रेगमेंटेशन की वजह से क्या होता है, Biodiversity लॉस होती है, और ये सबसे बड़ा कारण है। ठीक है, तो आप इसको नोट कर लीजिए, फिर बाकी के तीन पॉइंट को अपन अच्छे से समझते हैं।
तो Biodiversity लॉस का जो सेकंड पॉइंट है, जो सेकंड कारण है, वो है ओवर एक्सप्लॉयटेशन। अब ओवर एक्सप्लॉइट से क्या मतलब है? When human uses natural resources for greed instead of need, मतलब ह्यूमन अपनी नीड के हिसाब से नेचुरल रिसोर्सेज को इस्तेमाल करने की बजाय अपने लालच के लिए इस्तेमाल करेगा, तो वो जरूरत से ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर लेगा, जरूरत से ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल करेगा नेचुरल रिसोर्सेज का, जिसे क्या कहते हैं, ओवर एक्सप्लॉयटेशन।
ठीक है, और इस ओवर एक्सप्लॉयटेशन का कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे स्टेलर सी काउ जो थी उसको ह्यूमन ने किसके लिए कंज्यूम करना स्टार्ट कर दिया अपने फूड के फॉर्म में, और इतना ज़्यादा कंज्यूम करना शुरू किया कि उसे रिफॉर्म करने का मौका ही ना दिया, तो उसकी वजह से वो क्या हो चुकी है, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। ठीक ऐसे कैसे पैसेंजर पीजन और मैनी मरीन फिशेज जो होती है वो ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से क्या हो चुकी है, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तीसरा है एलियन स्पीसीज इन्वेजन की वजह से भी क्या होता है कि Biodiversity में लॉस होता है। देखो इसका क्या मतलब है, when a alien species, alien species मतलब जो उस एनवायरनमेंट में पहले से नहीं थी उस एरिया में, आर इंट्रोड्यूस अनइंटेंशनली और डेलिबरेटली, चाहे तो अपन जाने अनजाने में लेकर आ गए, चाहे जानबूझकर लेकर आए, for whatever purpose some of them turn invasive. अब वो इन्वेजिव होकर वो क्या करेगी, जो उधर की इंडिजीनस स्पीसीज है, मतलब जो पहले से वहां रह रही थी, या तो उनके नंबर को कम करेगी या उनको एक्सटिंक्ट करवा देगी। इसके एग्जाम्पल है जैसे कि नाइल पर्च एक फिश है जिसको लेक विक्टोरिया में क्या किया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया। लेक विक्टोरिया कहाँ है, ईस्ट अफ्रीका में। और इसकी वजह से जो चिकलिड फिश जो होती है उनकी करीब 200 स्पीसीज जो है एक्सटिंक्ट हो गई। क्यों? क्योंकि ये नाइल पर्च फिश जो है इसको क्या करने लगी, कंज्यूम करने लगी, तो ओवर फीडिंग की वजह से वो एक्सटिंक्ट हो गई। वीड्स जो होते हैं जैसे लेंटाना, पार्थेनियम, जो कैरेट ग्रास जो है अपने सेकंड चैप्टर में पॉलन एलर्जी में दे रखा है, आइकोनिया ये फर्स्ट चैप्टर में दे रखा है वाटर हाइसिंथ का, तो ये फास्टर मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की वजह से इतने ग्रो कर जाते हैं कि वो बाकी स्पीसीज की ग्रोथ को क्या करते हैं, कंट्रोल कर देते हैं या फिर रेस्ट्रिक्ट कर देते हैं, उनके नंबर को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। तीसरा जो है वो है illegal introduction of African catfish. मतलब इलीगल मतलब गवर्नमेंट की बिना परमिशन के अफ्रीकन कैटफिश को एक्वाकल्चर के लिए लाया गया, और जैसे ही वो यहाँ लाई गई तो इंडियन इंडिजीनस जो कैटफिश थी उनके नंबर क्या करने लगे, कम होने लगे। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जो किसके है, एलियन स्पीसीज इन्वेजन की वजह से जो इंडिजीनस स्पीसीज जो होती है उनके नंबर कम होते हैं या फिर वो एक्सटिंक्ट हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट कारण है Biodiversity लॉस का को एक्सटिंक्शन। को एक्सटिंक्शन का क्या मतलब है, when a species become extinct, जब एक कोई स्पीसीज एक्सटिंक्ट होती है तो उससे जो डायरेक्टली प्लांट और एनिमल या कोई भी ऑर्गेनिज्म जो एसोसिएट है, किस वे में, ऑब्लिगेटरी वे में, ऑब्लिगेटरी मतलब वो उसके बिना ना जी सके, तो उसका भी क्या हो जाएगा, एक्सटिंक्शन। जैसे मान लो कि एक होस्ट पैरासाइट रिलेशन है, आप सब जानते हैं होस्ट पैरासाइट रिलेशन का, तो अगर मान लो कि होस्ट जो है वो एक्सटिंक्ट हो जाए तो उसके ऊपर जो पैरासाइट होगा वो भी क्या हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा। या फिर पॉलिनेटर प्लांट रिलेशन, जैसे पॉलिनेटर जो होता है वो क्या करते हैं, प्लांट में पॉलिनेशन करवाते हैं, और मान लो इस प्लांट में पॉलिनेशन का सिर्फ यही एक तरीका है और पॉलिनेटर्स जो है एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, तो उस प्लांट को भी क्या होना पड़ेगा, एक्सटिंक्ट होना पड़ेगा। ठीक है, तो ये चार कारण थे अपने Biodiversity लॉस के।
नेक्स्ट अपने बुक में हेडिंग है Biodiversity Conservation. इसमें सबसे पहला है कि why should we conserve Biodiversity, मतलब अपन को Biodiversity कंजर्व करनी ही क्यों है। तो जितने भी कारण है Biodiversity कंजर्व करने के, उनको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, नैरोली यूटिलिटेरियन, ब्रॉडली यूटिलिटेरियन और इथिकल रीजन। नैरोली और, और जो ब्रॉडली है, ये दोनों किस पर है, ये वो आर्ग्यूमेंट देते हैं कि अपन को क्या-क्या फायदा है, ये बताते हैं इकोसिस्टम को क्या-क्या फायदा है। और लास्ट वाला रीजन ये बताता है कि चाहे अपन को फायदा हो या ना हो, जिस तरीके से अपन को राइट है जिंदा रहने का, इन सब ऑर्गेनिज्म को भी जीने का क्या है, राइट है। एक एक करके पॉइंट देखते हैं। सबसे पहले है नैरोली यूटिलिटेरियन। तो नैरोली यूटिलिटेरियन में क्या होता है, we should conserve Biodiversity because it's direct benefit. अपन को बहुत सारे बेनिफिट होते हैं, जैसे फूड अवेलेबल करवाते हैं, फायरवुड अवेलेबल करवाते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट देते हैं, मेडिसिनल प्रोडक्ट देते हैं। एग्जाम में जब आएगा तो आप यहाँ तक लिख के छोड़ सकते हैं, लेकिन कुछ और डेटा भी है याद रखना है। करीब 25% ड्रग्स जो होती है वो कहाँ से मिलती है, प्लांट से मिलती है। और करीब 25,000 प्लांट स्पीसीज ऐसी है जो नेटिव पीपल जो है ट्रेडिशनल मेडिसिन की तरह इस्तेमाल करते हैं, जैसे अपन नीम का इस्तेमाल करते हैं, टर्मरिक का इस्तेमाल करते हैं मेडिसिन के फॉर्म में, ऐसे करीब 25,000 प्लांट स्पीसीज है। एक ये डेटा दे रखा है बुक में, आप याद कर लें, क्या पता किसी फॉर्म में पूछ लें। एक और नैरोली यूटिलिटेरियन में एक बायो प्रॉस्पेक्टिंग दे रखा है। बायो प्रॉस्पेक्टिंग का क्या मतलब होता है, exploring molecular, genetic and species level diversity for products of economic importance. मतलब ऐसी और खोज करनी है जिससे अपन को क्या हो, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के क्या मिले, अ, कोई या तो स्पीसीज मिले या उनके कोई प्रोडक्ट्स मिले, तो उसे अपन क्या कहते हैं, बायो प्रॉस्पेक्टिंग कहेंगे। क्या कहेंगे, बायो प्रॉस्पेक्टिंग। तो इसकी अगर डेफिनेशन पूछे तो आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। ये दो एक्स्ट्रा पॉइंट है नैरोली यूटिलिटेरियन में लिखना है। अगर आपको ये क्वेश्चन आए एग्जाम में तो सिर्फ आप यहाँ से यहाँ तक लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रॉडली यूटिलिटेरियन। तो देखो ब्रॉडली यूटिलिटेरियन क्या होता है, Broadly utilitarian means we should conserve bio, biodiversity because it play major role in many ecosystem services. मतलब ये इकोसिस्टम को भी बहुत सारी सर्विसेज देती है, जैसे ज़्यादा प्रोडक्शन होगा O2 का, पॉलिनेशन करेगी। एस्थेटिक प्लेजर का मतलब कभी-कभी अपन को Biodiversity देखकर भी खुशी मिलती है। जैसे बुक लिखती है कि जब अपन किसी फ्लावर को ब्लॉसम करते देखते हैं, खिलते हुए देखते हैं, तो अपन को खुशी मिलती है। क्या अपन उसकी कोई प्राइस टैग लगा सकते हैं? तो ये सब किस में आएगा, ब्रॉडली यूटिलिटेरियन में आएगा। इन रीजन की वजह से भी अपन को Biodiversity कंजर्व करनी चाहिए। नेक्स्ट और लास्ट रीजन जो बुक देती है वो है इथिकल रीजन। इथिकल रीजन का क्या मतलब है कि हर स्पीसीज की कोई इंट्रिंसिक वैल्यू होती है। हाँ, हो सकता है वो अभी अपने लिए कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं रखती, लेकिन उन सबको राइट टू लिव है, मतलब उनको भी जीने का अधिकार है। इस वजह से अपन को उनका क्या करना चाहिए, कंजर्वेशन करना चाहिए।
अब जब अपन ये समझ गए हैं कि Biodiversity का Conservation करना चाहिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है कि Biodiversity का Conservation करना कैसे चाहिए। तो इसके लिए दो अप्रोच होती है, एक होती है इन सिटू Conservation और एक होती है ex situ Conservation। In situ का मतलब जिस स्पीसीज को आपको कंजर्व करना है उसको उसी के नेचुरल हैबिटाट में कंजर्व करना है, और एक्स सिटू का मतलब है जिस स्पीसीज का Conservation करना है उसको उसके नेचुरल हैबिटाट से निकाल के किसी और जगह अपन उसे क्या करेंगे, कंजर्व करेंगे। इन सिटू में आते हैं Biodiversity हॉटस्पॉट, प्रोटेक्टेड एरिया आते हैं जिसमें बायोस्फीयर रिजर्व, नेशनल पार्क और सेंचुरीज आती है। एक्स सिटू में botanical garden, zoological park, aquarium, gene bank, cryo preservation वाले जो भी हो और सीक्रेट जो प्लांट्स वगैरह जो होते हैं वो सब किस में आते हैं, एक्स सिटू Conservation में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अपने इन सिटू Conservation, इसे ऑन साइट Conservation भी कहते हैं। इसमें क्या करते हैं, किसी भी स्पीसीज जिसको अपन कंजर्व कर रहे हैं उसको उसके नेचुरल हैबिटाट में ही कंजर्व करते हैं। इसमें पहला आता है हॉट स्पॉट। अब हॉट स्पॉट क्या होते हैं, ये वो रीजन्स होते हैं जहां पर स्पीसीज रिचनेस बहुत ज्यादा होती है और एंडेमिज्म की डिग्री ज्यादा होती है। एंडेमिज्म मतलब ऐसी स्पीसीज जो किसी एक पर्टिकुलर रीजन में ही होती है और कहीं पर नहीं होती, उन स्पीसीज के नंबर ज्यादा होने चाहिए, स्पीसीज रिचनेस ज्यादा होनी चाहिए, उन जगह को अपन क्या कहते हैं, Biodiversity हॉटस्पॉट। और इन हॉटस्पॉट में एसेलरेटेड हैबिटाट लॉस भी हो रहा है। इसका मतलब इन रीजन्स को क्या करने की जरूरत है, कंजर्व करने की जरूरत सबसे पहले। तो इन रीजन को अपन क्या कहते हैं, Biodiversity हॉटस्पॉट। इस वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में पहले 25 Biodiversity हॉटस्पॉट आइडेंटिफाई किए गए थे, बाद में 9 और ऐड किए गए थे, तो अब, अब ओवरऑल कितने हो गए, 34 Biodiversity हॉटस्पॉट है। अब इन हॉटस्पॉट की क्या खासियत है, देखो ये जो पूरी लैंड जो होती है उसका सिर्फ 2%, पूरी वर्ल्ड लैंड का 2% रखते हैं, लेकिन करीब 30% ऑन गोइंग मास एक्सटिंक्शन को ये क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। इस हिसाब से Biodiversity हॉटस्पॉट का Conservation सबसे इंपॉर्टेंट बनता है। एक और चीज, Biodiversity हॉटस्पॉट जो होता है वो एक तरह का सॉल्यूशन है। किस सॉल्यूशन, किस चीज के बीच में, कि एक कॉन्फ्लिक्ट होता है बिटवीन डेवलपमेंट एंड Conservation। आप किसी एक जगह का अगर Conservation करेंगे तो वहां पर कुछ मशीनरी नहीं लगा सकते, कुछ प्लांट नहीं लगा सकते, बोले तो कोई चेंजेज नहीं ला सकते, कोई डैम वगैरह नहीं बना सकते, क्योंकि अपन को उसको कंजर्व करना है। तो ऐसा माना जाता है कि Conservation और डेवलपमेंट एक दूसरे के जस्ट अपोजिट है। यही वजह है कि बहुत सारी कंट्री हर जगह को क्या नहीं कर सकती, कंजर्व नहीं कर सकती। इट इज अनरियलिस्टिक और economically not feasible to conserve all the biological wealth. तो अपन कुछ एरिया को ही कंजर्व कर सकते हैं। तो फिर कौन से एरिया चूज करेंगे जो Biodiversity हॉटस्पॉट होंगे। इंडिया में कितने Biodiversity हॉटस्पॉट रीजन है? 3, वेस्टर्न घाट और श्रीलंका के आसपास का रीजन, इंडो बर्मा और ईस्टर्न हिमालय, ये तीन जो है Biodiversity हॉटस्पॉट है, ठीक है।
नेक्स्ट है प्रोटेक्टेड एरिया। तो देखो प्रोटेक्टेड एरिया जो है वो अपने इन सिटू Conservation का दूसरा पॉइंट है। तो इकोलॉजिकली यूनिक और Biodiversity रिच रीजन्स जो होते हैं उनको लीगली प्रोटेक्ट किया जाता है, मतलब गवर्नमेंट रूल रेगुलेशन डिसाइड कर देती है। अब इसमें कौन कौन से आते हैं, एक तो बायोस्फीयर रिजर्व आते हैं, नेशनल पार्क आते हैं और सेंचुरीज आती है। इंडिया में कितने बायोस्फीयर रिजर्व है, 14, नेशनल पार्क कितने 90 और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कितनी है 448। नेक्स्ट है सेक्रेड ग्रूव। तो देखो ये वो जगह है, देखो सेक्रेड ट्री जो होता है वो किस में आता है, देखो जैसे एक तुलसी का जो पौधा होता है वो अपने, जैसे मान लो हिंदू रिलीजन में उसे अच्छा माना जाता है, तो कोई पर्सन अपने घर में भी उस ट्री को लगा सकता है। तो ये तो एक्स सिटू है। ये मैं सेक्रेड ग्रूव की बात कर रहा हूं जो किस में आते हैं, इन सिटू Conservation में। सिर्फ एक प्लांट हो तो वो किस में आएगा, एक्स सिटू में आएगा। तो ये क्या होते हैं सेक्रेड ग्रूव, बेसिकली ये ट्रैक है फॉरेस्ट के जिसमें बहुत सारे ट्री होते हैं, वाइल्ड लाइफ होती है, which are protected by a particular group of people. कुछ लोग उनकी रक्षा करते हैं या प्रोटेक्ट करते हैं। क्यों? उनका रिलीजियस बिलीफ हो सकता है, उनका कल्चरल बिलीफ हो सकता है, उनकी कल्चरल इंपॉर्टेंस हो सकती है, इस वजह से वो उस पर्टिकुलर फॉरेस्ट को या पर्टिकुलर वाइल्ड लाइफ को क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, उनको कहते हैं सेक्रेड ग्रूव। कौन कौन से हैं सेक्रेड ग्रूव? देखो खासी, जैंतिया हिल्स, ये तो कहाँ पर है, मेघालय में। अरावली हिल्स राजस्थान में, वेस्टर्न घाट रीजन जो है कर्नाटका और महाराष्ट्र में, और देखो सरगुजा, चंदा, बस्तर, ये सब कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। बुक एक लाइन और लिखती है कि मेघालय में ये जो दो रीजन है ये ही लास्ट रिफ्यूजी है। लास्ट रिफ्यूजी मतलब लास्ट रीजन रहे हैं जहां पर ये रेयर स्पीसीज क्या बच सकती है, ठीक है, इसके अलावा और कोई चारा नहीं है। तो ये भी एक तरीका होता है इन सिटू Conservation का, ठीक है।
नेक्स्ट अपन लेते हैं एक्स सिटू Conservation। तो देखो इन सिटू Conservation क्या था कि किसी स्पेसीज को जिसको अपन कंजर्व करना चाहते हैं उसको उसके नेचुरल हैबिटेट में कंजर्व करते हैं, तो इसे इन सिटू कहते हैं। और किसी स्पेसीज को एक किसी और जगह पर या किसी और तरीके से उसके नेचुरल हैबिटेट के अलावा अपन कंजर्व करें तो उसे एक्स सिटू या ऑफ साइट Conservation कहते हैं। तो it is off site conservation of a species in area और place other than its natural habitat. क्या क्या आते हैं? जूलॉजिकल पार्क आते हैं, वाइल्ड लाइफ सफारी पार्क आते हैं, बॉटनिकल गार्डन आते हैं। और एक नई टेक्निक है क्रायो प्रिजर्वेशन, जिसमें या तो पॉलन ग्रेन को अपन प्रिजर्व करते हैं या सीड को प्रिजर्व करते हैं या फिर गैमेट्स को प्रिजर्व करते हैं बहुत ज़्यादा ठंडे टेम्परेचर पे। सेकेंड चैप्टर जो है उसमें पॉलन ग्रेन के प्रिजर्व करने का एक टेम्परेचर दे रखा है। आप इसे जिसको पता हो कि वो टेम्परेचर कितना होता है कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। वो एक तरह का क्या है, क्रायो प्रिजर्वेशन है जो Biodiversity को क्या करेगा, प्रिजर्व करेगा, ठीक है।
नेक्स्ट है इंटरनेशनल एफर्ट फॉर Conservation. मतलब देखो Biodiversity की लॉस की जो प्रॉब्लम है वो किसी एक कंट्री की नहीं है, ओवरऑल पूरे ग्लोब की है और हम सब की है। तो क्या इंटर-, इंटरनेशनल लेवल पर कोई मतलब कमिटी या फिर कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन या कोई ऐसे मतलब मीटिंग की गई है जिसमें Biodiversity को कम करने के लिए ये टॉपिक डिस्कस किया गया है? तो दो अपने बुक में दे रखे हैं, अपन को याद करना है। एक है द अर्थ समिट जो 1992 में हुआ, रियो डी जेनेरियो ब्राजील जो जगह है वहाँ पर हुआ। It called upon all nation to take appropriate measure for conservation of biodiversity and sustainable utilization. मतलब Biodiversity को कंजर्व करने के लिए और सस्टेनेबल यूटिलाइजेशन करने के लिए जो है अर्थ समिट बुलाई गई 1992 में। जगह का नाम याद रखें, ईयर का नाम याद रखें, उसका मोटिव याद रखें। फिर 2002 में द वर्ल्ड समिट, इस बार जोहानेसबर्ग साउथ अफ्रीका में, और इसमें 190 कंट्री ने मतलब ऐसे प्लेज किया कि हम अपने लेवल पर Biodiversity लॉस की जो ये रेट है इसको कम करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अब एकदम रोक तो नहीं सकते, अपन ने इतना बिगाड़ चुके हैं, लेकिन उसके लॉस को अपन रेट जो है उसको बहुत घटा देंगे। तो 190 countries place their commitment for reduction in the current rate of biodiversity loss at global, बड़े लेवल पर, रीजनल मतलब अपने अपने एरिया, अ, एरिया में, और लोकल मतलब अपने आसपास। तो ग्लोबल, रीजनल और लोकल लेवल पर Biodiversity लॉस की जो ये रेट है उसको अपन कम करेंगे, ऐसा प्लेज किया किसने, 190 कंट्रीज में। किसके दौरान, वर्ल्ड समिट के दौरान 2002 में हुआ, जॉन, जोहानेसबर्ग साउथ अफ्रीका में था। तो ये अपना चैप्टर था कौन सा, Biodiversity and Conservation. उम्मीद करूँगा कि ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.